बीती रात अग्याद चोरों ने घर के सामने खड़ी मोटरसाइकल की चोरी करके फरार हो गए जिसकी रिपोर्ट पुलिस चौंकी में दर्श कराई गई है फिलहाल पुलिस तफ्तीश में जुटी हुई है बन देखकर पुलिस चौंकी इलाके के वार नमबर 6 निवासिव्यापारी मुकेश जैन के निवास के सामने खड़े होंडा साइन वाहन को बीती राचुरा कर ले गए दो मोटरसाइकल साइन वाहन चौरी की शिकायत आने पर देखकर पुलिस तफ्तीश में जुट चुकी है बीते साल में चौरी में काफी इजाफा हुआ है जिसमें प्राथी जैन के दुकान से 2 लाक रुपे की सरिया चड़ के अलावा दुकान के सामने खड़ी गाड़ियों से डीजल पेट्रोल चौरी होना आम बात हो चुकी है गौरत लव है कि बीतने चार माँ पहले हर जुएलरी शौक में सोना चांदी की चौरी हुई थी वही चौरी करने वाली महिलाओं का फुटेज भी सीसी टीवी कैमरा में रिकॉर्ड होने के बावजून वे आज तक पुलिस की पकड़ में नहीं आ पाई है यह समत से परे है वही अब पुलिस की गश्न पर सवाल उटना लाजमी है इसके पुर्व भी दो साल पुर्व मेरी महावी ट्रेडिंग कंपणी में छड़ चौरी लगभग 2 लाग रूपय के छड़ चौरी हुआ था चड़ चोरी वात दूला गुरूप है तो इसका भी मैंने रिपोर्डर जी करा है उसके पूरा मेरे गाड़ी बड़े गाड़ियों में डीजल चोरी पेट्रोल चोरी यह आम बात हो गई पूरा लगातार चोरी पूरी इस प्रसासन के उपर मैंने विश्वास नहीं रहे मैं आला अधिकारियों से मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि निश्पक्षरूप से जाच करा है और रूपी को पकड़ करें ग्राम देवपर का है जो अपने घर के सामने अपने मोटर साइकल होंड़ा साइन को खड़ी किये थे जिसको कोई अध्याच और दर्मानी रात्री को चोर कि तो अधिकारियों प्रूपी को पकाड़ कर नियाई प्राइग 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 वांगे नमब चोरी कि हो गाते हुगा थे उसके पर ग्यास तर उसको पतासाज नहीं हो पाया नुद्धर भी आरोपी पुलिस पकड़ से बहार आए जसा क्यों ने पिछले वागतों चोरी हुआ था उसमें लगाता पतासाजी किया गया है अभी इस चोरी के प्रबस्त में वेजना मिलिया गया है जल्दी ही मलाबागात अलोपी के विरुत तर तिसकर पतासाजिकर का बार किया है ऐसे ही लेटिस्ट खबरे पानी के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर बेल आइकन को दबाए